Hello everyone, so welcome back to Unacademy Atoms. Myself Paaras Thakur and चलिए स्टार्ट करते हैं the discussion of crystal field theory. तो CFT इस कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की एक बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी है जिससे क्वेश्चंस भी आते हैं और जिससे वीबीटी में आने वाली जो प्रॉब्लम्स हैं, जो अजम्पशन वीबीटी ने ली थी, उनको CFT काफ़ी हद तक एक्सप्लेन कर पाया था। तो it is very logical, very interesting और बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व हमारे तभी हो पाते हैं ढंग से जब हमें सी CFT का नॉलेज हो। तो चलिए इसको जल्दी से एक बार रिवाइज करते हैं। Let's start. तो पंद्रह से मतलब पंद्रह मिनट में ट्राई करेंगे इसको कवर करने की। उसके बाद मैंने आपको कुछ शानदार क्वेश्चंस भी करवाने हैं। तो ग्यारह क्वेश्चन मैंने कम्युनिटी के ऊपर पोस्ट किए हैं, तो एक बार जल्दी से जाके कम्युनिटी पे चेक कर लीजिए। ग्यारह क्वेश्चन मैंने पोस्ट किए और आज हम उनका सोल्यूशन भी डिस्कस करेंगे, ठीक है, आफ्टर this. Okay, start करें। देखिए, तो crystal field theory, तो most of the shortcomings of VBT of coordination compounds were removed in the crystal field theory and it attributes. देखिए, वीबीटी ने कहा कि जो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स में बॉन्डिंग हो रही है वो प्राइमरीली किसकी वजह से हो रही है? That is mainly because of the कौन सा कैरेक्टर है? Covalent character. तो उन्होंने आयनिक कैरेक्टर को बिल्कुल भी वेटेज नहीं दिया कि आयनिक कैरेक्टर भी हो सकता है थोड़ा बहुत, नहीं, कोवेलेंट कैरेक्टर ही है। बट ये जो crystal field theory है, ठीक है, ये चलती है इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन के बेसिस पे कि जो सेंट्रल एटम है, ये सेंट्रल मेटल जो है आपका और जो लिगेंड है, उनके बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन है। तो electrostatic forces of attraction charges के बीच में होती हैं, मतलब ये एक तरह का आयनिक मॉडल है, है ना। अब जैसे लिगेंड आपका मान लीजिए ब्रोमाइड है, ओ एच नेगेटिव है, ओ टू नेगेटिव है, मतलब एनायन है, तो एनायन तो समझ आता है नेगेटिव चार्ज है, मेटल के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, तो ठीक है, समझ आता है कि मेटल के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, लिगेंड के ऊपर नेगेटिव चार्ज है, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन होगी। बट कभी-कभी लिगेंड हमारे पास न्यूट्रल भी होते हैं, लाइक वाटर है, अमोनिया है, इथाइलिन डायमीन है, ये तो नेगेटिवली चार्ज नहीं है, फिर इनमें इलेक्ट्रोस्टैटिक्स कैसे आप बताएंगे? तो इनको फिर एज हम डाइपोल कंसिडर करते हैं। तो जो न्यूट्रल मॉलिक्यूल हैं उनको डाइपोल की तरह कंसिडर किया जाता है ताकि हम उनके through electrostatic force of attraction वाला जो मॉडल है वो अपना एक्सप्लेन कर सकें, राइट। देखिए, तो this was successful in explaining the bonding and properties of coordination compound. अब सबसे पहले बात करते हैं जो स्प्लिटिंग होती है, क्योंकि काफ़ी बच्चे स्प्लिटिंग को बहुत अच्छे से विजुलाइज नहीं कर पाते कि भैया स्प्लिटिंग कैसे हो रही है। देखिए, तो d orbital and ligand interaction, जब हम ऑक्टाहेड्रल फील्ड की बात करते हैं तो बच्चों ऑक्टाहेड्रल ऐसा होता है, है ना, ये आपका सेंटर है और एक्स एक्सिस पे दो लिगेंड्स आ रहे हैं आपके, वाई एक्सिस पे दो लिगेंड्स आ रहे हैं और जेड एक्सिस के ऊपर अलॉन्ग दो लिगेंड्स आ रहे हैं, ठीक है, ये बात तो आप समझते हैं, राइट। हाँ सर, एक्स एक्सिस पे दो है, वाई पे दो है, जेड पे दो लिगेंड्स आपके आ रहे हैं। अब बच्चे डी के जो पांच ऑर्बिटल है वो नॉर्मली डीजनरेट होते हैं, मतलब वो पांचों सेम एनर्जी लेवल पे होते हैं। बट जब लिगेंड्स उनको अप्रोच करते हैं ऑक्टाहेड्रल तरीके से, तो वो जो पाँच ऑर्बिटल थे जो सेम एनर्जी लेवल पे थे वो टूट के दो गुटों में बट जाते हैं, दो ग्रुप्स बना लेते हैं वो। एक आपका ग्रुप ऊपर चला जाता है एनर्जी में, उसको ई जी कहते हैं, और एक नीचे आ जाता है उसको टी टू जी कहते हैं। ऐसा क्यों होता है? और ये जो ऊपर जाने वाले हैं तो ऊपर ये ही क्यों जाता है, D X square minus Y square और डी जेड स्क्वायर ही ऊपर क्यों जाते हैं, और बाकी के जो तीन हैं D X Y, Y Z, X Z वो नीचे क्यों आते हैं? तो इसके लिए आपको देखना पड़ेगा कि जो आपका डी एक्स वाई है या डी वाई जेड है या डी एक्स जेड है, इसका देखिए जो ऑर्बिटल की, अ, अलाइनमेंट है वो कैसी है, या फिर यहाँ पर देख लीजिए, क्या ये ऑर्बिटल एक्स एक्सिस या वाई एक्सिस या जेड एक्सिस किसी भी एक्सिस के अलोंग जा रहा है क्या? बताइए, ये वाला किसी एक्सिस के अलोंग जा रहा है? नहीं। ये वाला नहीं, ये वाला नहीं। तो ये orbital actually in between the axis हैं। कैसे? देखिए ऑर्बिटल ये ऐसे हैं, राइट, और एक्सिस कहाँ है आपकी? ये और ये, ठीक है, सॉरी, ये और ये आपकी एक्सिस हैं, फाइन। पर ऑर्बिटल जो है वो इन बिटवीन द एक्सिस जा रहा है, और लिगेंड आपका कहाँ है? लिगेंड तो आपका यहाँ पे एक्सिस के लॉन्ग। तो मतलब ये वाला जो ऑर्बिटल है ये लिगेंड का आमना सामना डायरेक्टली नहीं कर रहा, तो इसको लिगेंड से मिलने वाली रिपल्शन जो होगी वो कंपैरेटिवली कम होगी, ठीक है। तो ये जो तीन हैं ये बिल्कुल फेस टू फेस लिगेंड को नहीं झेल रहे, तो लिगेंड से मिलने वाली रिपल्शन भी इनको कम मिलेगी, तो ये एनर्जी में नीचे आ गए, ओके। और ये जो D X square minus Y square है, अब देखिए D X square minus Y square ऐसा है, है ना, एक्स एक्सिस के अलॉन्ग दो ऑर्बिटल्स हैं, दो लोब्स हैं, और वाई एक्सिस के अलॉन्ग भी दो लोब्स हैं, तो लिगेंड भी तो यहीं पे हैं, तो लिगेंड और लोब बिल्कुल आमने सामने हैं, तो वहाँ पर रिपल्शन ज़्यादा मिलेगा। जेड स्क्वायर में भी देखिए ये लिगेंड यहाँ पे और ये इसका लोब है, ये लोब है और यहाँ लिगेंड है, तो इनको रिपल्शन ज़्यादा मिल रही है। तो इसीलिए डी जेड स्क्वायर और D X square minus Y square, क्योंकि ये ज़्यादा रिपल्शन फील करते हैं, फेस करते हैं, तो ये एनर्जी में थोड़ा सा हायर चले जाते हैं, ऊपर चले जाते हैं, ठीक है। तो ये हो गया क्लियर कि क्यों इसी तरह की स्प्लिटिंग हुई। अब बच्चों ये आपका दो सेट बन गया, ऊपर वाला आपका ई जी है, नीचे वाला आपका टी टू जी है। अब जब पहला इलेक्ट्रॉन आएगा, जब फिलिंग करोगे तो ऑफ बाउ रूल के अकॉर्डिंग आप क्या बोलोगे, हम तो सबसे लोएस्ट एनर्जी को भरते हैं, तो लोएस्ट एनर्जी वाला आपका कौन सा है, ये है, तो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ जाएगा, दूसरा हंड रूल के अकॉर्डिंग सेकंड यहाँ पे आएगा, तीसरा यहाँ पे आएगा। तीन इलेक्ट्रॉन आने के बाद अब जो फोर्थ इलेक्ट्रॉन है उसके सामने कश्मकश आ जाएगी कि भैया मैं कहाँ जाऊँ, मैं ऊपर जाऊँ, मैं नीचे जाऊँ। मतलब अगर ये गैप छोटा हुआ, छोटा है, इसको गैप को जंप करने के लिए उसको कम एनर्जी चाहिए, तो बोलेगा चलो यार मैं ऊपर चला जाता हूँ। बट अगर ये गैप बड़ा हुआ ठीक है, तो बोलेगा मैं पेयरिंग कर लूंगा, क्योंकि पेयरिंग करने में भी तो खर्चा आएगा। मान लीजिए सौ रुपये का खर्चा पेयरिंग में आ रहा है और जंप करने के लिए आपको अस्सी अमाउंट ऑफ एनर्जी चाहिए, तो आप बोलोगे जंप करना सस्ता है, जंप ही करते हैं। बट अगर जंप करने के लिए आपको 150 अमाउंट ऑफ एनर्जी चाहिए था, पेयरिंग के लिए आपको 100 चाहिए, तो पेयरिंग कर लेंगे। तो डिपेंडिंग ऑन कि ये जो स्प्लिटिंग एनर्जी है डेल्टा ओ, इसका और पेयरिंग एनर्जी का आपस में क्या रिलेशन है। अगर पेयरिंग एनर्जी बड़ी होगी तो ये जंप करेगा और पेयरिंग एनर्जी छोटी होगी तो ये पेयरिंग करेगा, सीधी सी बात है, ठीक है। तो तीन इलेक्ट्रॉन तक तो मामला सिंगल फील्ड है। तो मैंने आपको वीबीटी में ये बोला था कि बेटा जब तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं ना डी में, चाहे स्ट्रॉन्ग लिगेंड हो, पेयरिंग मत करवाना, क्योंकि पेयरिंग का कहानी आती ही है जब हमारे पास फोर्थ इलेक्ट्रॉन आता है, ठीक है। और ये जो स्प्लिटिंग है ये किसकी वजह से आ रही है, क्योंकि लिगेंड और ऑर्बिटल के बीच में रिपल्शन हुआ, तो जो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होगा उसके साथ रिपल्शन भी ज़्यादा आएगा, तो ये जो स्प्लिटिंग होगी ये भी ज़्यादा आएगी। तो इसीलिए बोलते हैं ना कि strong field ligand weak field ligand का जो फंडा आया था वो crystal field theory के समय पे आया था। अब एक डाउट बच्चों को ये भी रहता है कि सर जो ऑक्टाहेड्रल क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग है उसमें ऊपर जाता है ईजी, नीचे आता है टी टू जी, और ये जो गैप है, ये गैप भी कितना है, आ, ये गैप आप देख पा रहे हैं three by five delta O, ठीक है। मतलब, मतलब इसको आप बोल सकते हो कि ये वाला जो है आपका plus zero point six delta O है और जो नीचे वाला है ये minus zero point four delta O है। ओके, ऐसा क्यों? क्योंकि देखिए नीचे मान लीजिए तीन इलेक्ट्रॉन गए है ना, या ओवरऑल नीचे छः आ जाएंगे क्योंकि तीन ऑर्बिटल नीचे हैं तो टोटल छः इलेक्ट्रॉन आएंगे, ठीक है। नीचे जो छः आएंगे, जब एक इलेक्ट्रॉन नीचे जाता है तो उसकी एनर्जी कितनी नीचे आती है, minus zero point four delta O. जब छः इलेक्ट्रॉन नीचे जाएंगे तो कितनी हो जाएगी, मल्टीप्लाई बाय सिक्स, तो minus two point four delta O. Okay बेटा, ऊपर दो डब्बे हैं, दो ऑर्बिटल्स हैं, उसमें टोटल कितने इलेक्ट्रॉन जाएंगे, चार इलेक्ट्रॉन जाएंगे, तो चार इलेक्ट्रॉन्स की एनर्जी कितने से बढ़ेगी, four into zero point six delta O, तो ये भी टू पॉइंट फोर डेल्टा ओ आ रहा है, ये पॉजिटिव आ रहा है, नीचे वाला नेगेटिव आ रहा था, टोटल क्या रहेगा, जीरो। मतलब टोटल एनर्जी कंजर्व होके इसी लेवल पे है, इस लेवल को कहते हैं बेरी सेंटर, ठीक है, इस लेवल को कहते हैं बेरी सेंटर। अब डाउट बच्चों को ये आता है कि सर ऑक्टाहेड्रल में जो स्प्लिटिंग थी वो कुछ ऐसी थी, ईजी ऊपर गया, टी टू जी नीचे है। टेट्राहेड्रल में सर ये रिवर्स कर जाता है, सर ये रिवर्स क्यों करता है? और टेट्राहेड्रल में ये जो स्प्लिटिंग है ये छोटी क्यों है, ऑक्टाहेड्रल में बड़ी थी, क्योंकि छह लिगेंड ज़्यादा रिपल्शन क्रिएट करेंगे चार लिगेंड से, तो ऑब्वियसली बात है चार लिगेंड में जो आपका स्प्लिटिंग आएगा वो कम आएगा छह लिगेंड के कंपैरिजन में। तो पहला पॉइंट तो ये हो गया। बाकी ये रिवर्स क्यों कर जाता है, इसका रीजन देखिए ये है, ऑक्टाहेड्रल में लिगेंड डायरेक्टली किसको फेस कर रहा था, ऑर्बिटल को। जो ऑर्बिटल था और जो लिगेंड थे वो आमने सामने थे along the axis, along the axis वाले, तो उनको ज़्यादा रिपल्शन मिली, वो ऊपर चले गए। ये आपका टेट्राहेड्रल अरेंजमेंट है, ज़रा ध्यान से इसको देखिए।
ये आपकी जेड एक्सिस आ गई, ये आपकी एक्स आ गई, ये आपकी वाई आ गई, ठीक है। और ये जो ब्लैक वाले हैं ना, ये गोले, ये आपके क्या हैं, ये आपके लिगेंड्स हैं। तो मुझे बताइए क्या लिगेंड्स एक्स एक्सिस या वाई एक्सिस या जेड एक्सिस के अलोंग अप्रोच कर रहे हैं क्या? आप बोलोगे बिल्कुल नहीं, है ना। जैसे ये लिगेंड है, ये कहाँ से आ रहा है, ये इन बिटवीन द एक्सिस आ रहा है। ये लिगेंड है, ये कहाँ से आ रहा है, ये इन बिटवीन द एक्सिस आ रहा है, क्योंकि ये वाई है, ये जेड है, राइट। तो लिगेंड्स अलोंग द एक्सिस नहीं अप्रोच कर रहे, in between the axis approach कर रहे हैं। तो क्या होगा, देखिए, तो बेसिकली, हाँ, मैं एक्सप्लेन कर रहा था कि जो हमारे पास D X Y, Y Z और एक्स जेड होते हैं, they are in between the axis, ठीक है। तो जब लिगेंड यहीं से अप्रोच करेगा तो उसमें क्या होगा, फेस टू फेस होगा, रिपल्शन ज़्यादा आएगी। तो अब ये तीन ऑर्बिटल एनर्जी में ऊपर चले जाएंगे और जो बाकी दो थे वो एनर्जी में नीचे आ जाएंगे। तो सारा पोजीशनिंग पे डिपेंड कर रहा है कि ऑर्बिटल और लिगेंड फेस टू फेस कब आ रहे हैं, कौन से ऑर्बिटल लिगेंड को डायरेक्टली फेस कर रहे हैं और कौन से नहीं फेस कर रहे, तो कौन ऊपर जाएंगे कौन नीचे जाएंगे, ठीक है। तो I think that much clarity is there. अब कई बार बच्चों को ये भी क-, क्योंकि नॉर्मली हम स्क्वायर प्लेनर के बारे में उतना नहीं पढ़ते, है ना, हम टेट्राहेड्रल और ऑक्टाहेड्रल पढ़ते हैं, पर अगर स्क्वायर प्लेनर, क्योंकि ज्योमेट्री तो हमें पढ़नी होती है, पर उसकी स्प्लिटिंग के बारे में हम जनरली नहीं पढ़ते, बट वो भी इंपॉर्टेंट है। देखिए ये आपके पास ऑक्टाहेड्रल था बेटा, ऑक्टाहेड्रल ऐसा होता है, इसमें से अगर मैं ये दो वाले बॉन्ड हटा दूं जेड एक्सिस वाले, तो मेरे पास सिर्फ ये दो बचेंगे, तो स्क्वायर प्लेनर बन जाएगा। तो मेरे को बस जेड एक्सिस को हटाना है, वो कैसे करेंगे, जेड एक्सिस पे जो तो बॉन्ड हैं उनको लंबा करते जाइए ताकि वो वीक होता जाए, वीक होता जाए और धीरे धीरे वो एक पॉइंट पे टूट जाएगा। ओके, तो ये आपके पास ऑक्टाहेड्रल अरेंजमेंट है अभी। अब हम क्या कर रहे हैं, now there is elongation of bond along the Z axis. Z axis के अलोंग जब बॉन्ड खींचे जाएंगे, एलोंगेट होंगे, तो वीक होंगे, है ना, राइट। और अब देखिए जैसे ये एलोंगेट हो रहा है, जेड वाला जो कंपोनेंट है वो एनर्जी में नीचे जा रहा है। क्यों? क्योंकि वो वहां पर बॉन्ड जो है या इंटरेक्शन जो है वो धीरे धीरे वीक होती जा रही है, ठीक है ना। तो वो एनर्जी में थोड़ा नीचे आ रहा है, अब उसको उतनी रिपल्शन नहीं मिलेगी क्योंकि बॉन्ड वीक होता जा रहा है, लंबा होता जा रहा है वो। और इवेंचुअली जब ये बॉन्ड टूट ही जाएगा, जेड एक्सिस के अलॉन्ग जो दो बॉन्ड थे वो टूट ही गए, अब जेड एक्सिस पे कोई भी नहीं है, तो यहाँ जो लिगेंड है, है ना, लिगेंड है वहां पे क्या? नहीं, लिगेंड नहीं है, राइट। तो अब क्या होगा, तो जेड एक्सिस पे आप लिगेंड को हटा दिया आपने वहां से, है ना, दूर करते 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 आपने दोनों लिगेंड्स को हटा दिया, तो वो एनर्जी जेड एक्सिस के अलॉन्ग अब रिपल्शन ही नहीं आ रही। जब जेड के अलॉन्ग रिपल्शन ही नहीं आ रही तो सडनली ये जो डी जेड स्क्वायर था ये काफ़ी नीचे चला जाएगा, क्योंकि पहले इसको रिपल्शन मिल रही थी, वहाँ लिगेंड्स थे, अब लिगेंड नहीं है जेड एक्सिस पे, तो ये सडनली काफ़ी नीचे आ जाएगा, है ना। अब लिगेंड कहाँ बचे हैं, सिर्फ एक्स और वाई एक्सिस पे, तो मतलब एक्स वाई वाले को सबसे ज़्यादा रिपल्शन मिलेगी। तो x square minus Y square थोड़ा और ऊपर चला गया, क्यों? क्योंकि अब सिर्फ एक्स और वाई के अलोंग ही लिगेंड लगे हैं, और x square minus Y square में जो लोब्स हैं वो बिल्कुल एक्सिस के अलोंग होते हैं, तो इसको सबसे ज़्यादा रिपल्शन मिल रही है, ठीक है। और इसके नीचे कौन आया? अब देखो ये जो तीन थे इनमें ये एक्स वाई है, वाई जेड है और एक्स जेड है। तो जो वाई जेड और एक्स जेड है उसमें जेड वाले कंपोनेंट में तो लिगेंड बचा ही नहीं, तो वहाँ रिपल्शन कम हुई। तो ये एक्स जेड और वाई जेड दोनों में जो रिपल्शन का ड्रॉप आया है ना, वो बराबर आया, तो ये एनर्जी में और नीचे चले गई, ठीक है। पर ये जो एक्स वाई था ये थोड़ा ऊपर जाएगा अब, क्योंकि सिर्फ एक्स वाई के अलोंग ही लिगेंड बचे हुए हैं। हाँ, डी एक्स वाई को उतनी ज़्यादा रिपल्शन नहीं मिलेगी क्योंकि इसके ligands in between the axis हैं, पर at least X Y plane में तो है ना ये, और लिगेंड भी हमारे सिर्फ एक्स वाई प्लेन में है, तो इसलिए एक्स वाई वाला जो है सेटअप ये एनर्जी में थोड़ा थोड़ा बढ़ता है, ठीक है। और जेड स्क्वायर वाला काफ़ी नीचे चला जाता है ओवरऑल। अब आप बोलोगे सर जेड स्क्वायर सबसे नीचे क्यों नहीं चला गया, उसको तो बिल्कुल रिपल्शन नहीं मिल रही। नहीं, ऐसा भी नहीं है। जेड स्क्वायर में ये लोब है और एक रिंग भी तो है, रिंग आपका एक्स वाई प्लेन में है, उसको थोड़ी रिपल्शन मिलेगी, इसलिए ये अभी भी इन दोनों से ऊपर ही है। तो ये सेटअप आता है आपका स्क्वायर प्लेनर अरेंजमेंट में, ठीक है। बाकी आपने स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज के बारे में पढ़ा हुआ है, तो स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज याद करने का तरीका बेसिकली क्या है, सिंपल सी चीज़ याद रखिए। सबसे पीछे आपके बेसिकली कौन आ रहे हैं, हेलोजन्स आ रहे हैं, है ना, आयोडो ब्रोमो क्लोरो फ्लोरो, ये तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के अकॉर्डिंग आ रहे हैं, फाइन। तो हेलोजन सबसे पुअर है। उसके बाद आपके ऑक्सीजन डोनर्स हैं, चाहे वो ऑक्सलेटो हो गया, एच टू ओ हो गया, है ना, oxide, O H negative, water वगैरह सब सारे के सारे, तो बेसिकली ऑक्सीजन डोनर्स हैं। उसके आगे उससे बेटर जो है वो नाइट्रोजन डोनर्स हैं, और सबसे अच्छे जो है वो कार्बन डोनर हैं। तो जैसा आपका बेसिसिटी या न्यूक्लियोफिलिसिटी का ट्रेंड रहता है कि कार्बन के न्यूक्लियोफाइल सबसे स्ट्रांग होते हैं, उससे वीक होते हैं नाइट्रोजन वाले, उससे वीक होते हैं ऑक्सीजन वाले, और उससे वीक होते हैं आपके बेसिकली हैलाइड्स, राइट। तो यही ट्रेंड आप यहाँ पर भी देख रहे हो, कार्बन वाले लिगेंड सबसे स्ट्रॉन्ग फील्ड हैं, उसके बाद नाइट्रोजन वाले हैं, फिर ऑक्सीजन वाले हैं, फिर लास्ट में आपके हेलोजन हैं। एंड ये क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग, काफ़ी बच्चे सोचते हैं सर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड लेने से बस आ, बहुत ज़्यादा स्प्लिटिंग हो जाती है, सब कुछ उसी पे डिपेंड करता है। नहीं, ऐसा नहीं है। क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग कितनी होगी ये सिर्फ और सिर्फ एक स्ट्रॉन्ग लिगेंड ले लेने से नहीं होता, इसमें काफ़ी सारे फैक्टर्स हैं। पहली बात आइडेंटिटी ऑफ मेटल, ये मेटल कौन सा है, मतलब देखिए थ्री डी सीरीज का मेटल है ठीक है, तो उसमें क्रिस्टल फील्ड जितनी होगी स्प्लिटिंग, फोर डी सीरीज वाले में उससे करीब करीब पचास प्रतिशत ज़्यादा होगी, फाइव डी वाले में उससे भी ट्वेंटी फाइव परसेंट और ज़्यादा होगी। मतलब डाउन द ग्रुप जाने पे क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग बढ़ती है, तो नीचे वाले मेंबर जो हैं उनके साथ डेल्टा ओ की वैल्यू कंपैरेटिवली ज़्यादा आएगी। तो आइडेंटिटी ऑफ मेटल, मेटल आपका थ्री डी का है कि फोर डी का है कि फाइव डी का है, और थ्री डी में भी क्या सबके लिए बराबर है? नहीं, ऐसा भी नहीं है। वहाँ पर भी इरविंग विलियम सीरीज आती है, आप ढूंढ सकते हैं उसको। इरविंग विलियम सीरीज है, वो बताता है कि डिफरेंट डिफरेंट मेटल्स में किस तरह से ये वेरी करता है। पर इन जनरल थ्री डी से ज़्यादा फोर डी में, फोर डी से ज़्यादा फाइव डी में। फिर ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ मेटल, जैसे मेटल पे टू पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट है, ठीक है, तो कुछ स्प्लिटिंग आई, थ्री पॉजिटिव में और ज़्यादा आएगी, फोर पॉजिटिव में और भी ज़्यादा आएगी। जितना मेटल के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आता जाएगा ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ती जाएगी, स्प्लिटिंग बढ़ती जाएगी। Then number of ligands, obviously बात है ज़्यादा लिगेंड होंगे तो ज़्यादा स्प्लिटिंग आएगी, इसीलिए octahedral crystal field splitting tetrahedral crystal field splitting से कंपैरेटिवली ज़्यादा होती है। Then the nature of ligands, वही बात, strong field ligand, weak field ligand, ये आता है फिर आपका nature of ligand is one of the factor जो ओवरऑल डेल्टा ओ को डिसाइड कर रहा है या डेल्टा को डिसाइड करता है, ठीक है। नेक्स्ट बात आती है calculation of crystal field stabilization energy. देखिए मैंने आपको बताया था ऑक्टाहेड्रल में नीचे तीन है ऊपर दो है, तो ये टी टू जी है और ये आपका ई जी है। पहला इलेक्ट्रॉन जो आपके पास आएगा वो यहाँ आ गया, सेकंड इलेक्ट्रॉन यहाँ आ गया, थर्ड इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आ गया, फोर्थ इलेक्ट्रॉन से ही आपके सामने एक है ना कश्मकश आती है कि यार इधर जाएं ऊपर जाएं क्या करें, पेयरिंग कर लें या फिर जंप कर लें। तो वो डिपेंड करता है कि डेल्टा ओ अगर ग्रेटर देन पेयरिंग एनर्जी हुआ तो पेयरिंग होगी, pairing takes place, and delta O अगर लेस देन पेयरिंग एनर्जी है तो electron jumps to EG set, ऊपर चला जाएगा, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग समझ गए ना आप। तो अगर मान लीजिए कि पेयरिंग हो रही है तो फोर्थ यहाँ पे आएगा, फिफ्थ यहाँ पे आएगा, सिक्स्थ यहाँ पे आएगा, फिर सेवन्थ ऊपर जाएगा, फिर एट्थ यहाँ आएगा, फिर नाइन्थ, फिर टेंथ। और अगर मान लीजिए जंप हो रहा है तो फोर्थ यहाँ आ जाएगा, फिफ्थ यहाँ आ जाएगा, फिर सिक्स्थ से तो पेयरिंग करवानी ही पड़ेगी। समझ गए बात। जितने ज़्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन रहेंगे उतनी पैरामैग्नेटिक करेक्टर ज़्यादा आएगा, तो स्पिन की वैल्यू भी कंपैरेटिवली ज़्यादा आएगी। तो जब नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होते हैं उसको हम हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स बोलते हैं, और जब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स कम होते हैं या फोर्स पेयरिंग करवा दी होती है हमने, तब हम बोलते हैं लो स्पिन कॉम्प्लेक्स है। समझे। तो इसका मतलब हुआ कि अगर वीबीटी में भी मेरे पास टी टू जी में चार इलेक्ट्रॉन है, या अरे छोड़ो डी में मेरे पास चार इलेक्ट्रॉन है, तो हम नॉर्मली क्या सोचेंगे, अच्छा डी में चार इलेक्ट्रॉन है, दो दो के पेयर बना देते हैं। नहीं, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखोगे चार इलेक्ट्रॉन में क्या होगा, वन टू थ्री और फोर्थ यहाँ आएगा, एक ही पेयर बनेगा, बाकी दो फिर भी सिंगल रहेंगे।
ठीक है, हाँ पाँच में दो पेयर बनते हैं और एक सिंगल रहता है, छः में तीनों बन जाते हैं, पर चार का मतलब ये नहीं कि दो पेयर बना दो। तो वीबीटी में ये ध्यान रखना कि डी थ्री में तो बिल्कुल भी पेयरिंग नहीं करवानी है, स्ट्रांग हो वीक हो कैसा मर्जी लिगेंड हो, स्ट्रांग लिगेंड है तो भी डी फोर में ये मत करा देना कि दो पेयर बना देना, एक पेयर बनाना, दो को सिंगल रखना। क्यों? क्योंकि मैक्सिमम आपको दो ही ऑर्बिटल चाहिए डी के खाली, D two S P three के लिए, तो वो दो आपको जब ऑलरेडी मिल रहे हैं तो बाकी तीन में ज़बरदस्ती की पेयरिंग करवा के देखो ना, मेरे पास ये तीन डब्बे हैं, ये चार पाँच, ये दो तो मैंने आगे यूज़ कर ली हाइब्रिडाइजेशन के लिए। अब मुझे चार इलेक्ट्रॉन डालने थे, स्ट्रॉन्ग लिगेंड है, अगर मैं ऐसे पेयरिंग करवा दूंगा तो मुझे तो दो बार पेयरिंग का खर्चा देना पड़ेगा और एक डब्बा भी, भी खाली रह गया, यार इसको यूटिलाइज कर लेते हैं ना हम, ठीक है। तो बात ये थी कि उन तीन में से एक बार ही पेयरिंग करवाओ तो वो एनर्जेटिकली फेवरेबल रहेगा, क्योंकि आपको दो बार पेयरिंग एनर्जी प्रोवाइड नहीं करनी पड़ेगी। तो डी फोर में स्ट्रॉन्ग लिगेंड होगा, है ना, तो दो पेयर नहीं बनाने, एक पेयर बना के दो अनपेयर रखने हैं, ठीक है। तो ये देखिए ये यहाँ पे सेटअप है डी वन। तो अब हम जब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं उसको D one D two D three की बजाय हम ऐसे लिखते हैं T two G one E G zero. T two G का अलग मेंशन करते हैं कॉन्फ़िगरेशन और ई जी का अलग मेंशन करते हैं। डी टू में दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आएंगे, तीन में यहाँ पे आएंगे, चार में, अब ये क्योंकि छोटी थी स्प्लिटिंग तो ये ऊपर जा रहा है, पाँच में ऊपर जा रहा है। यहाँ नीचे वाले केस में स्प्लिटिंग ज़्यादा बड़ी थी तो क्या है, तो नीचे वाले केस में आपके पास, ऊपर वाले में लिख लेता हूँ मैं, ऊपर हमारे पास क्या है, delta O is less than pairing energy, और नीचे वाले में क्या है, delta O is greater than pairing energy. तो उसके अकॉर्डिंग कैसे फीलिंग होगी, आप पॉज करके एक बार आराम से इसको देख सकते हैं, समझ सकते हैं, राइट। और ये देखिए क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन एनर्जी, जैसे चार इलेक्ट्रॉन अगर नीचे हैं, देखिए अगर चार इलेक्ट्रॉन यहाँ पे नीचे हैं, ठीक है, पर इलेक्ट्रॉन आपकी एनर्जी कितनी, कितना डाउन जाती है रेफरेंस लेवल से, बेरी सेंटर से कितना नीचे जाता है, minus zero point four delta O. चार इलेक्ट्रॉन नीचे गए तो four into minus zero point four delta O plus P भी आएगा। क्यों? क्योंकि बेटा एक बार पेयरिंग भी तो हुई है, पेयरिंग एनर्जी हमें देनी पड़ती है, इसलिए वो पॉजिटिव में आएगा। तो total crystal field stabilization energy ऐसे लिखी गई। अब जब पांच इलेक्ट्रॉन हैं, दो पेयर बन चुके हैं, तो five into minus zero point four delta O plus two P, क्योंकि दो बार पेयरिंग हुई है। तो समझ गए आप, ठीक है। और जब इस तरह से हो कि चौथा इलेक्ट्रॉन ऊपर जा रहा है तो क्या होगा, तो देखिए तीन तो नीचे गए, three into minus zero point four delta O, और एक ऊपर गया तो one into plus zero point six delta O, ऐसा आ जाएगा। ये हाई स्पिन कॉम्प्लेक्सेस हैं आपके, ठीक है। तो क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग का बेसिक आइडिया मिल गया आपको, है ना। तो I think चलिए इसके बाद, अ, मैंने जो ग्यारह क्वेश्चन आपको दिए हैं कम्युनिटी के ऊपर मैंने पोस्ट किया है, उनके हम सॉल्यूशन डिस्कस करेंगे। तो एक काम करता हूँ, अभी आपको मैं ग्यारह क्वेश्चन दिखा देता हूँ, आप यहाँ पर, अ, पॉज कर लीजिए इसको। Question number one, question number two, Question number 3, you can just pause the video here, note it down and solve it. Question number 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 and the last one 11। तो 11 क्वेश्चन है, ये आपको ट्राई करने हैं, ठीक है। तो आई होप आपको ये वाला लेक्चर समझ आया होगा। और दूसरी बात, अब आपको पता ही है कि भैया Subscription अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं, ठीक है, वैसे तो अभी जो ऑफर चल रहे थे बहुत ज़्यादा डिस्काउंट वाले वो भी जा चुके हैं, पर हर हफ्ते 2 से 5 संडे को, ठीक है, मॉक टेस्ट आपका होता है, उसको अटेंड करिए। फ्री मॉक टेस्ट है, do join that. And Unacademy lite subscription आप ले सकते हैं अगर आपको लग रहा है कि मुझे सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस ही करनी है क्वेश्चंस की, तो आप ले सकते हैं। सिर्फ उसमें आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए मिलेंगे, राइट। तो अनअकैडमी लाइट Subscription आप देख सकते हो, LECTURES नहीं है, प्रॉब्लम प्रैक्टिस है, मॉक टेस्ट है, डिटेल एनालिसिस है, और आस्क डाउट फीचर अब आपका वेबसाइट के ऊपर भी आ चुका है। एंड हमारा जो ऑल स्टार्स बैच है, ठीक है, वो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, तो उसमें अनअकैडमी के टॉप एजुकेटर्स आपको सारे पढ़ाएंगे, पूरा एक महीने में आपको सारी चीज़ें रिवाइज कराएंगे। दैट इज ऑन प्लस, तो उसके लिए आपको प्लस Subscription ज्वाइन करना पड़ेगा, राइट। तो ये करिए। And secondly use the code PTLIVE, ठीक है। तो एक बार मैं आपको मैं आई थिंक फीस स्ट्रक्चर के बारे में तो बच्चों को पता ही है, बट अभी जो डिस्काउंट्स चल रहे थे वो डिस्काउंट तो अभी ख़त्म हो चुके हैं, ठीक है। तो इसलिए अब आपको आई थिंक पुरानी प्राइसिंग पे ही ज्वाइन करना पड़ेगा। पर फिर भी अगर आप देखिए अच्छे से रिवाइज़ करना चाहते हैं, अच्छे से कवर करना चाहते हैं चीज़ों को, तो आई वुड रिकमेंड कि yes that is a better option कि ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। And just a minute, yes, तो use the code PTLIVE and this are the prices, ठीक है। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये प्राइसेस हैं आपके सामने। अगर आप, मैं तो बोलूँगा बेस्ट है कि अगर आप किसी को रिकमेंड भी करना चाहते हो तो go for the 1 year और more than that longer course, ताकि आप अच्छे से टोटल आपकी तैयारी अपनी आराम से हो सके, ठीक है। एंड बाकी पढ़ते रहिए, अच्छे से शेयर करते रहिए, and do let me know कि आपको ये LECTURES कैसे लगे, ठीक है। छोटे छोटे LECTURES में जो हम कवर कर रहे हैं टॉपिक वाइज, ये आपको ओवरऑल कैसे लग रहे हैं, ठीक है। तो PTLIVE कोड लगाओ, जल्दी से जल्दी आ जाओ, and that's it, thank you, share कर देना, बाय।